स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और बहुत ही ज़बरदस्त यूजफुल वीडियो में। ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट और आपके बोर्ड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बेनिफिशियल साबित होने वाला है। क्यों? क्योंकि अभी तक क्लास 12 इंग्लिश के 5 चैप्टर हम लोग समाप्त कर दिए हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग पूरे 6 चैप्टर की समाप्ति करने वाले हैं। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना है, प्रत्येक लाइन को बढ़िया से समझना है, क्योंकि हम जो कुछ भी पढ़ाए हैं अभी तक 5 चैप्टर पढ़ाए हैं ना, पूरा का पूरा फीडबैक हमें मिला है कि क्लास 12 वाले विद्यार्थी जो बढ़िया से पढ़ करके और हमें जो कमेंट करके बताए हैं ना, बोले हैं कि सर आपका जो पढ़ाने का जो तरीका है ना, भले ही कम व्यूज़ आ रहे हैं बट जितने ही बच्चे पढ़ रहे हैं ना उनको डायरेक्ट दिमाग में फिट हो जा रहा है। लेकिन एक समय आएगा कि इस पर व्यूज़ की बारिश होगी। क्यों? ऐसे विद्यार्थियों से मैं उम्मीद इसलिए रख रहा हूँ क्योंकि मैं पढ़ा रहा हूँ तो मुझे को, मेरे को खुद विश्वास हो रहा है कि मैं पूरा का पूरा प्रिंटेड बुक के सारे वर्ड को लेकर के मैं यहाँ पर प्रिंट करके नहीं समझा रहा हूँ, बल्कि आपके और हमारे बीच बोली जाने वाली जो इंग्लिश सरल भाषा है ना, जो आराम से हम लोग इंग्लिश बोलते हैं this that करके, इस भाषा में मैं short summary को तैयार करके बड़े ही मेहनत और मुशक्क़त के साथ आप सभी के बीच शेयर कर रहा हूँ। मतलब मैं क्या बताऊँ, अभी तक जो मैं 5 चैप्टर पढ़ाया हूँ ना, इस 5 चैप्टर को पढ़ने वाले विद्यार्थी जो हमें फीडबैक दिए हैं ना, मेरा मतलब दिल खुश हो गया और मेरे को लगा कि हमारे पास चार पाँच सौ हज़ार विद्यार्थी ही सही बढ़िया से अगर रेगुलर पढ़ने वाले हैं तो Gyapan Academy के ये 1000 विद्यार्थी 1 लाख व्यू जुटाने में थोड़ी सी भी समय नहीं लगाएंगे। आपसे भी मेरा यही रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि वीडियो अपलोड होने के बाद सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो चलिए बिना देर किए, बिना समय को वेस्ट किए हम लोग इस चैप्टर को पूरी एनर्जी के साथ शुरुआत करते हैं। आज के इस वीडियो में हम क्लास 12 इंग्लिश के 6 लेसन पढ़ने वाले हैं। 6 लेसन का नाम है the artist. Artist का मतलब होता है कला। आप समझ में आना चाहिए आपको कि कला कुछ भी हो सकता है। मान के चलिए कि सिंगिंग भी एक कला है, पेंटिंग भी एक कला है, मान के चलिए कि बाल काटने की भी एक कला होती है, ठीक है ना, बाल जैसे तैसे काटना है ये कोई बहुत बड़ी कला नहीं है, लेकिन कला उसकी है जो मान के चलिए कि तरह तरह के डिजाइन को, मतलब जो डिजाइन क्रिएट करता है that person is called artist, ठीक है ना। तो मान के चलिए कि दुनिया में कुछ भी दिखाई दे रहा है, चाहे वो प्राकृतिक हो चाहे मानव निर्मित हो, अगर इंसान के द्वारा उस पर कुछ डिजाइन कर दिया जाए तो डिजाइनर जो मतलब होते हैं ना, जो इंसान डिजाइन करता है उसमें कुछ नया इनोवेट करता है, एक नया रूप देता है ना, तो उस पर्सन को हम लोग आर्टिस्ट कहते हैं। तो आज के इस वीडियो में ये चैप्टर 6 नंबर जो है ना the artist, जो ये एक short स्टोरी है। क्या है? एक short स्टोरी। अगर आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछ लेता है कि the artist नामक जो चैप्टर है वो short स्टोरी है कि स्पीच है कि ऐसे है, तो आप झट टिक क्या लगाएंगे कि short स्टोरी है। अब आइए बिना देर किए यहाँ पर देखिए और भी कुछ छोटी छोटी बातें समझ लेते हैं, फिर उसके short summary को। short summary आपको 100 से 120 वर्ड में लिखने को देता है। वर्ड कैसे काउंट करेंगे तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 इस तरीके से करके, मतलब हम दो बोर्ड लिखवाते हैं, पूरा 150 प्लस वर्ड हो जाते हैं, लेकिन फिर भी आपके दिमाग में क्यों चला जाता है? रीज़न is that कि मैं बहुत ही आसान करके short summary लिखवाता हूँ। बहुत अच्छा फीडबैक मिलता है आप सभी से, मुझे बहुत खुशी होती है। आप लोग भी कमेंट करके अगर समझ में आए तो ज़रूर बताइएगा। देखिए राइटर की बात करें तो शीगा नोया है। कौन राइटर है भाई? तो who is the writer of the artist, ठीक है ना, चैप्टर। तो the artist नामक चैप्टर का राइटर है शीगा नोया। अगर इनकी जन्म की बात करें, जन्म, ठीक है ना, तो 20 फरवरी अठारह सौ तिरासी को हुआ था। और इनकी मृत्यु की बात करें तो बेचारे इक्कीस दस, इक्कीस अक्टूबर उन्नीस सौ इकहत्तर में इनकी मृत्यु हो गई। जापानी short राइटर हैं बीसवीं सदी के, यानी बीसवीं सदी के जापानी, जापान के रहने वाले। और वहाँ पर जो मुद्रा चलता है वो सेन में चलता है, येन में चलता है, ठीक है ना। तो ये बातें ध्यान में रखिएगा। अब यहाँ पर मैं बात बता रहा हूँ कि अब यहाँ पर अगर हम लोग summary की बात करें तो summary की अगर बात करें तो बहुत ही आसानी से, बारीकी से, लाइन बाय लाइन से करके समझना है। मतलब आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, बारीकी से एक बार मेहनत कर देंगे, पंद्रह बीस मिनट या जितना भी मिनट का वीडियो हो, मतलब घंटों में तो जाएगा नहीं, लेकिन मान के चलिए कि आपको एक बार अगर बढ़िया से कंसंट्रेट होकर के प्रत्येक लाइन को समझ जाते हैं ना तो आपके दिमाग में फिट हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिएगा the artist, देखिए अगर आपको लिखने की बात आएगी ना तो आप पता है कैसे लिखिएगा, एकदम इसी तरीके से जैसे मैं लिखवा रहा हूँ। रुकिए मैं ब्लैक पेन ले लूँ। यहाँ देखिए, यहाँ पर देखिएगा the artist, ठीक है ना, इज अ short स्टोरी, ठीक है ना, यानी जो आर्टिस्ट नामक चैप्टर है उसका पहले नाम और उसके बाद डबल इन्वर्टेड कामा में दे दीजिए, दिखा दीजिए कि मैं इसी के बारे में लिख रहा हूँ। Is a short story, यह एक लघु कथा है। क्या है जी? लघु कथा है। स्पीच रहता तो हम स्पीच लिखते हैं। Which was written by Japanese writer, ये भी लिखना जरूरी है कि किसके द्वारा ये लिखा गया है। Which was written by Japanese writer, जो जापानी राइटर के द्वारा लिखा गया है। अब उनका नाम भी लिख देना है, जापानी राइटर का नाम है तो शीगा नोया। दिस स्टोरी, यह कहानी, is based on a twelve year old student. ये कहानी, ये जो लघु कथा है, ये जो लघु कहानी है, ये किस पर आधारित है? तो बारह वर्षीय, ठीक है ना, माने एक विद्यार्थी के ऊपर है। Who was still studying in primary school, जो अभी भी माने बारह साल की उम्र में भी वो प्राइमरी स्कूल में पढ़ाई कर रहा है। अब आप समझ सकते हैं कि प्राइमरी स्कूल में तो टेंथ क्लास है नहीं, तो मान के चलिए इस वक्त बारह तेरह साल का लड़का तो एट नाइन क्लास में चला जाता है, वहाँ फाइव क्लास तक ही रहता है। तो सोचिए कि वो यहाँ पर एक आ, इस लघु कथा में आपको क्या देखने को मिला कि ये जो कहानी है, ये कहानी किस पर आधारित है? ट्वेल्व ईयर ओल्ड स्टूडेंट पर, यानी बारह साल के विद्यार्थी पर आधारित है और ये अभी भी प्राइमरी स्कूल में पढ़ रहे हैं। एंड और playing every time with God. अब देखिए, और ये बच्चे जो है ना पढ़ाई के साथ साथ ये जो है ना सबसे ज़्यादा जो है ना playing every time with God, जो हर समय, ठीक है ना, लौकी के साथ, देखिए सब्जी में एक लौकी आता है, करेला भिंडी जिस तरीके से आता है ना उस तरीके से लौकी, ये लौकी के साथ हमेशा बेचारे खेलते हैं आफ्टर स्कूल, छुट्टी होने के बाद, स्कूल ख़त्म होने के बाद। हुज नेम वाज सेबी, जिनका नाम क्या रहता है, सेबी रहता है। अब आगे देखते हैं, this story expresses the traditional attitude. ये जो मैंने कहानी है ना, ये कहीं ना कहीं से पुरानी परंपराओं को ये दर्शाता है ऑफ टीचर्स एंड पेरेंट्स, ठीक है ना। ये पुरानी प्रथा के जो लोग हैं, जो उनकी जो ऑर्थोडॉक्स माइंडेड होते हैं ना, जो पुरानी ख्यालात के, जैसे कि आज के जितने भी बच्चे हैं पढ़ाई के साथ साथ कमा भी रहे हैं, वो सेल्फ डिपेंडेंट हैं, ठीक है ना, वो इंटरडिपेंडेंट नहीं है, वो पेरेंट्स के ऊपर पूरा पूरी डिपेंड नहीं है। हो सकता है कि बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं जो Gyapan Academy से भले ही पढ़ाई कर रहे हैं, लेकिन पढ़ाई करने के साथ साथ वो कहीं ना कहीं से दो चार सौ रुपया अर्निंग का सोर्स भी बनाए होंगे। आजकल तो एकदम फ्री लांसिंग बहुत जॉब मिल रहा है, आप कहीं से रहकर कोई भी काम कर सकते हैं, ठीक है ना। तो मान के चलिए कि आप ट्वेल्थ क्लास के विद्यार्थी हैं, तो हो सकता है कि टेंथ बेस पर कहीं आप जॉब भी कर रहे होंगे। तो पहले के जो लोग होते थे ना, जो पुरानी ख्यालात के लोग होते थे ना, वो आज के भी बच्चों को क्या करते हैं ना कि पढ़ाई के साथ साथ अगर वो कुछ शौक़ रख रहा है कि इसमें मैं अपना हॉबी रखूं और इसको कामयाब बना करके कहीं मतलब दो चार पैसे कमाऊं, तो उसको शौक़ करने से आज के गार्जियन भी बहुत कम है, लेकिन ज़्यादा तो नहीं है, बहुत कम है। जो गार्जियन पुरानी प्रथाओं से मिलते, पुरानी सोच से मिलते हैं, वो मना करते हैं कि पढ़ाई को छोड़ करके दूसरा कोई भी काम करना बेकार है। मतलब ये कहाँ की सोच है यार, पढ़ाई भी होना चाहिए, थोड़ी सी मस्ती भी होनी चाहिए, ठीक है ना, थोड़ी सी अपनी शौक़ भी बितानी चाहिए। अब सोचो पहले के ज़माने में बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते थे जो पढ़ाई के साथ साथ खेल कूद और दौड़ वगैरह में बहुत ज़्यादा भाग लेते थे। मतलब आप देखे होंगे कबड्डी का खेल, क्रिकेट का खेल, फुटबॉल का खेल, बैडमिंटन का खेल, मतलब जो भी खेल होता था बच्चे बहुत खेलते थे। अब आजकल बच्चे कहाँ खेल रहे हैं, पूरा मोबाइल में फ्री फायर, ठीक है ना, पबजी, दिस डैट, खूब खेल रहा है, बढ़िया बढ़िया गेम खेल रहा है। अब उसी में मतलब मेंटली वर्क कर रहा है, हमेशा पढ़ाई के साथ और गेम के साथ, ठीक है ना। तो इससे क्या हो रहा है, इंसान धीरे धीरे जो है ना उसकी आयु घट रही है और समय से पहले ही वो बीमार पड़ जा रहा है। तो आ, क्या कहें आप गार्जियन को, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए वो बेचारा क्या करता था कि आ, स्कूल के बाद जो है ना लौकी के साथ खेलता था। लेकिन दिस स्टोरी, ये जो मतलब लघु कथा है, this story expresses the traditional attitude of teachers and parents. ये जो माने कहानी है, ये जो लघु कथा है, ये कहीं ना कहीं से उन शिक्षक और पेरेंट्स के पुरानी सोच से मिलती है टुवार्ड्स एजुकेशन, जो शिक्षा के प्रति रहता है, ठीक है ना। एंड एंड यहाँ पर देख लीजिएगा, एंड चिल्ड्रंस अपब्रिंगिंग, जो इंसान माने जो विद्यार्थी जो है ना, जो आज के विद्यार्थी हैं, टीचर एंड पेरेंट्स, ठीक है ना, शिक्षक और पेरेंट्स की बात करें, ठीक है ना, शिक्षक और माता पिता की बात करें, think that spending time on things other than studying is a waste of time. यानी कि इनका कहना है, शिक्षक और पेरेंट्स का कहना है कि spending time on things other, यानी किसी भी दूसरे चीज़ पर, माने पढ़ाई को छोड़कर किसी भी दूसरे काम में माने अपने समय को लगाना, ये बहुत बड़ी मूर्खता है, मतलब कि एक तरीके से वेस्ट ऑफ टाइम है, इनका ये कहना है टीचर और पेरेंट्स का आज के युवा।
अगर पढ़ाई कर रहा है ना तो उसके गार्जियन और टीचर मैंने पहले कहते थे, अभी बहुत कम कहने वाले मिल रहे हैं, ठीक है ना। Sebi who is school going student, अब इसका और भी बढ़िया सा हम विस्तारित कर रहे हैं कि Sebi who is school going student, Sebi जो विद्यालय जाने वाला लड़का होता है, and had a great hobby, उसके पास एक बहुत बड़ी शौक होती है, ठीक है ना, टू कलेक्ट गार्ड्स, क्या चीज़ करने के लिए, लौकी को इकट्ठा करने के लिए। He is not interested in studying, वो पढ़ने में ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं रखता था। मतलब एक चीज़ मान करके चलिए, देखिए ये एक डिमेरिट मैं कहूँगा, क्यों? क्योंकि वो पढ़ने में कम इंटरेस्ट रख करके मतलब खेलने में ज़्यादा मतलब आ, जो है कि समय व्यतीत करता था। तो ये, ये, ये भी एक तरीके से गलत है। अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं तो पढ़ाई को सत्तर परसेंट अपना डेडिकेशन दे करके चलिए, थर्टी परसेंट खेल कूद में रखिए ताकि आप फिजिकली स्वस्थ रहेंगे, ठीक है ना। एंड प्लेइंग विथ स्टूडेंट्स, और हर समय जो है ना विद्यार्थियों के साथ खेलता था। आफ्टर स्कूल, विद्यालय के बाद, he usually wandered about the town looking for gourds, वो मतलब अक्सर क्या करता था ना कि वो शहर के तरफ, ठीक है ना, शहर के तरफ जाता था गार्ड को, गार्ड बोले तो लौकी को, मतलब लौकी की तलाश में। He use to walk everywhere in the search of gourd, वो हमेशा हर वक्त, ठीक है ना, लौकी की तलाश में इधर उधर भटकता रहता था। बट लेकिन his father did not like this, did not like his son's work whatever Sebi was doing, लेकिन उसके पिताजी जो सेबी काम कर रहा था, ये जो काम कर रहा था, ये जो शौक़ अपनाया था, इस शौक़ से, इस काम से, ठीक है ना, मतलब उसके पिताजी मतलब पसंद नहीं करते थे, पिताजी उसके इस काम को लाइक नहीं करते थे। तो यहाँ तक आप ले लीजिए स्क्रीनशॉट, ताकि अब हम नेक्स्ट जो है ना पैराग्राफ को पढ़ा करके इस short स्टोरी को पूरा आपके दिमाग में फिट कर दें और उसके बाद से हम इस चैप्टर को समाप्त कर दें। तो यहाँ तक ले लीजिए स्क्रीनशॉट। तो चलिए बिना देर किए हम लोग नेक्स्ट पैराग्राफ के प्रत्येक लाइन को हिंदी में करके समझ लेते हैं। यहाँ पर देखिएगा, his father did not want to listen to any complaint of his son, यानी कि उसके जो पिताजी थे, वो बच्चा जो स्कूल में पढ़ रहा था, उसके खिलाफ कोई भी कंप्लेन ये बच्चे के पिताजी सुनना पसंद नहीं करते थे। वन डे, एक दिन की बात है कि Sebi purchases an attractive gourd, यानी कि जो सेबी नामक लड़का था वो बहुत ही अट्रैक्टिव, आकर्षित लौकी को खरीदा था, माने कुछ डिजाइनदार लौकी का खरीदा था, ठीक है ना। फ्रॉम एन ओल्ड वुमेन, एक बूढ़ी औरत से, एंड और गोज टू स्कूल, और विद्यालय चला गया, यानी कि विद्यालय जाते समय ही वो खरीदा होगा, तो वो विद्यालय जाते समय लौकी दिखा, औरत दिखी, खरीद लिया बेचारा, विथ गार्ड, ठीक है ना, गार्ड के साथ चला गया। एज सुन एज, जैसे ही he starts polishing gourd under his desk, desk के नीचे चुपचाप बैठ करके उसको पॉलिश कर रहा था, मतलब डिजाइन कर ही रहा था। Sebi is caught red handed, Sebi जो है ना रंगे हाथ पकड़ा गया बाय his teacher, उसके शिक्षक के द्वारा। The teacher became very angry with Sebi, जो शिक्षक थे वो पूरी तरीका से मतलब उसके ऊपर मतलब जो है ना गुस्सा हो गए, ठीक है ना, सेबी के ऊपर। The teacher took the guard with him, शिक्षक जो था सेबी को पकड़ा और पकड़ने के बाद शिक्षक जो है ना लौकी के साथ, ठीक है ना, और कहा एंड फॉलोड, और बच्चे को भी कहा चलो मेरे साथ, सेबी यानी फॉलोड सेबी, और सेबी को भी कहा कि चलो मेरे साथ, यानी कि लौकी छीन लिया और छीनने के बाद उस लड़के को कहा चलो मेरे साथ, माने पहले तो डांटा फटकारा, पूरा आग बबूला हुआ, पूरा गुस्सा हुआ और लौकी को छीन लिया और बोला कि चलो मेरे साथ, टू his home, और उसके घर चला गया, and complain to his parents, और यहाँ पर तो मैंने पहले ही बताया कि उसके पिताजी यहाँ पर यहीं पर समझा रहे थे कि उसके पिताजी उसके खिलाफ कोई कंप्लेन सुनना नहीं चाहते थे, लेकिन वो क्या हुआ, and complain to his parents, कौन कंप्लेन किया, शिक्षक ने कंप्लेन कर दिया उसके पेरेंट्स से, ठीक है ना, अगेंस्ट सेबी, सेबी के खिलाफ, ठीक है। The parents Sebi scolded him, देखिए जब भी कभी डांटने के अर्थ में स्कॉल्ड का प्रयोग किया जाता है ना, तो मान के चलिए कि बहुत मतलब डांट माने बहुत माने एक्स्ट्रा डांट फटकार सुनाया जाता है ना, तो वहाँ पर स्कॉल्ड का प्रयोग किया जाता है। The parent Sebi scolded him very badly, बहुत ही बुरी तरीके से सेबी को उसके पेरेंट्स ने डांट दिया। And broke all the gourds, और पूरी तरीके से जो है ना माने उस लौकी को तोड़ मरोड़ कर फेंक दिया, ठीक है ना। एट लास्ट, अंत में Sebi promise to give up his work, वो अपने काम से माने सेबी ने अंत में वादा किया कि अब ये काम हम नहीं करेंगे, यानी सेबी ने अपने काम से, ठीक है ना, मुकरने का वादा कर लिया। दस इस प्रकार वी सी that, हम लोग देखते हैं कि the teacher and parent did not care for the interest of child. यहाँ पर देखते हैं कि यहाँ पर शिक्षक और यहाँ पर पेरेंट्स, यानी कि लड़के के माता-पिता और लड़के के शिक्षक, दोनों ही दोनों पूरी तरीके से उसके इंटरेस्ट के साथ खेल जाते हैं और बच्चे का इच्छा पर पूरी तरीके से दबाव दे करके उसको जलील करके पूरी तरीके से डांट फटकार लगा करके उसको उस काम को छुड़वा देते हैं और अंततः इसे अपने डिज़ायर को दबा कर जीने की जो है ना फैसला ले लेता है और पूरी तरीके से अपना जो है ना कि अपने अंदर उदासी को, ठीक है ना, अंदर मार करके चेहरे पर खुशी लाता है। कुल मिला जुला करके यहाँ पर क्या हो रहा है, this is injustice, यह एक अन्याय है। किसी भी, किसी भी विद्यार्थी जो पढ़ाई कर रहा है ना, शिक्षक हो चाहे पेरेंट्स हो, हर किसी शिक्षक और पेरेंट्स को ये होना चाहिए कि पढ़ाई तो कर रहा है ठीक है, लेकिन पढ़ाई के साथ साथ कुछ कलाकारी कर रहा है। क्योंकि आजकल तो विद्यालय में सीसीए वगैरह, क्लास क्यूरिकुलम एक्टिविटी वगैरह भी हो रहा है। सप्ताह में एक बार बच्चे क्या चीज़ में इंटरेस्टेड रखते हैं, ठीक है ना, उसमें जो है कि बच्चे अपना अलग अलग एक्टिविटी जो है ना करते हैं सैटरडे के दिन। जो जिसमें रुचि रखता है, जो जिसमें अपना इंटरेस्ट रखता है, वो बना करके सैटरडे के दिन लाता है सीसीए के दौरान। जो विद्यालय में क्लास क्यूरिकुलम एक्टिविटी चलता है ना, तो उसके दौरान बच्चे अलग अलग एक्टिविटी करके क्लास टीचर को सौंपते हैं और क्लास टीचर उस पर नंबर भी देते हैं। अब मान के चलिए कि अगर आप मान के चलिए सेबी के पेरेंट्स और टीचर की तरह मान के चलिए हम लोग की सोच हो जाए, तो हम लोग उस बच्चे को पढ़ाई के सिवा दूसरा कुछ करने ही नहीं देंगे। कभी ऐसा मौका ही नहीं आएगा कि वो पढ़ाई के साथ कुछ कर पाए, मतलब उसको पूरी तरीके से एक जेल बंद की तरह ज़िंदगी जीना हो जाएगा। तो हम यही कहेंगे अंत में कि जो भी विद्यार्थी मान के चलिए कि पढ़ाई कर रहा है और पढ़ाई करने के साथ साथ अगर सिंगिंग कर ले रहा है या कोई एक्टिविटी कर ले रहा है या कोई पेंटिंग कर ले रहा है, या मान के चलिए कि किसी भी तरीके का कोई अगर हॉबीज़ रख रहा है, किसी भी तरीके का अगर शौक़ रख रहा है, तो हर शिक्षक और हर माँ बाप को ऐसा होना चाहिए कि उसको पढ़ाई के साथ साथ अगर किसी चीज़ में हॉबीज़ रख रहा है तो उसमें उसको बढ़ावा दिया जाए, उसको शाबाशी दिया जाए, वाह वाह किया जाए कि बहुत अच्छा बेटा, पढ़ाई भी करो ये भी करो। क्योंकि देखिए हम बिहारियों का कभी कंडीशन ऐसा आता है ना कि हम लोग चाहे कितना भी मेहनत करें, लेकिन कंडीशन बीच में ऐसा आता है ना कि कंडीशन हमारा अलाउ करता है कि अब ये छोड़ो ये करो, ठीक है ना। और अंत में हम लोग क्या करते हैं ना, अपने जिस शौक के प्रति हम लोग बहुत ज़्यादा संवेदनशील थे और काफ़ी इंटरेस्टेड थे और मुझे लगता था और हम सभी को लगता था कि ये चीज़ें हमारे लिए काफ़ी आसान है, तो अब पढ़ाई में मान के चलो कि डिग्री लेना, फिर कोई कंपटीशन पास करना, फिर जा कर के एक अच्छे लेवल तक पहुंचना, इससे पहले कि हम लोग जो शौक़ के प्रति इंटरेस्ट रखते थे, सिंगिंग के प्रति इंटरेस्ट रखते थे, तो एक समय के साथ हम लोग अपने हॉबीज़ को लक्ष्य में कन्वर्ट कर देते हैं और उससे हम लोग अर्निंग करना शुरू कर देते हैं। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि हर विद्यार्थी जो पढ़ाई के साथ अगर कुछ हॉबीज़ रख रहा है और उसके प्रति काम कर रहा है ना, तो उसको बढ़ावा देना चाहिए, उसके प्रति कोई किसी तरीक़ा से, ठीक है ना, फटकार और डांट नहीं होना चाहिए। तो कुल मिला जुला करके आज के इस चैप्टर में हमने जो क्लास ट्वेल्व इंग्लिश का छठा चैप्टर का short summary जो मैंने अच्छे ढंग से पढ़ाने की कोशिश किया, उम्मीद करते हैं कि आपके दिमाग में ये पूरी तरीके से बैठ गया होगा, पूरी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो इस वीडियो को देखने के बाद अपने तक नहीं बल्कि दोस्तों में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा ताकि वीडियो अपलोड होने के बाद सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। और अंत में गुरुदक्षिणा के रूप में फिर से मैं कहना चाहूँगा कि वीडियो को लाइक करने के साथ साथ आप जो है ना, अगर वीडियो अच्छा लगे, पढ़ाई समझ में आया हो तो कमेंट कीजिएगा, कमेंट को खाली मत छोड़िएगा ताकि इससे हमको मोटिवेशन मिलेगा, तो हम नेक्स्ट चैप्टर बहुत ही एनर्जी के साथ लेकर के आएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।